फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि फोन पे को आप कैसे अधार काट के साथ लिंक कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों RBI की गाड़ लाइन्स है आपके जितने भी वालेट से हैं उसको अब आपको अपने अधार काट से लिंक करना कमपल्सरी हो गया तो फ्रेंट्स सबसे पहले तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में लगे बैल आइकन को भी प्रेस कर देगे ताकि आपको ऐसी इन्फोर्मेटिव वीडियोस मिल सकें और आप ऐस पर जाने के बाद आप अपने नंबर पर टैप कीजिए और नाम पर करने के बाद अपके सामने कुछ इस तरह का एक इतु elegante dimkin होगा यह पे देखेंगунगे नीचे लिखा गया है वेरीफाइब इद अदहार आपको यहां पर उप अब आपके सामने कुछ इस तरह एक page open होगे यहाँ पर आप देखेंगे लिखा है complete your KYC in less than 30 seconds verify your wallet with your अधार number to enjoy uninterrupted usage as per recent RBI guidelines complete your KYC to continue using phone pay wallet for payments and cashback दोस्तों आपने यहाँ पर पढ़ लिया कि RBI की guideline KYC कराना compulsory हो गया सभी wallets के लिए तो friends इस पर आपको continue पर click करना पड़ेगा continue प open होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ अधार KYC के सारे terms and conditions लिखे गए हैं आपको यहाँ पर simply बस agree कर देना पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं friends उसके बाद आपसे यह आपका अधार number मांगेगा friends अब मैंने अपना अधार number यहाँ पर डाल लिया और मैं सब् मोबाइल नंबर पर OTP आएगा इनकेस आपका मोबाइल नंबर आपके अधार कार्ड के साथ लिंक नहीं है तो दोस्तों आप इस KYC को नहीं कर पाएंगे तो friends इसके लिए आपका अधार कार्ड और आपका मोबाइल नंबर दोनों लिंक होना compulsory है और friends अब मैंने यहाँ प encrypted wallet usage और यह दार नंबर और नेम लिखके आगया उसके नीचे डन और friends अब आपका फोन पे wallet है वो अब आपका verify हो चुक है अब देखे दोस्तों आप दुबारा अपने my account पे जाईए अपने नाम पे टैप कीजिए और यहाँ पे देखे आपको सबसे नीचे दिख जाएग thank you